हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक कॉमन एरर, जहां पर हम बहुत सारी चीजें सीखेंगे सिंगल लाइक एरर से। चलिए देखिए और समझिए कि क्या दिक्कत है ये सेंटेंस में। पहले आप, ठीक है, economics is one of the subject which I have found very difficult since childhood. देखिए जब हम बात करते हैं शुरुआत से इसको समझने की, ठीक है, बट हम शुरू से ना जा करके हम इधर से आते हैं, ठीक है, लास्ट पॉइंट से। लास्ट में लिखा है सिंस चाइल्डहुड, तो हमने बचपन से पढ़ा है कि सर अगर सिंस या फॉर ये दोनों टाइम के साथ दिया हुआ हो, ठीक है, सिंस और फॉर के साथ टाइम दिया हुआ, ठीक है, तो हम यूज करते हैं सर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, हम ये टेंस का इस्तेमाल करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। बिल्कुल, तो आपको लग रहा होगा कि सर सिंस चाइल्डहुड है तो ये वाला पॉइंट एरर नहीं है क्या, ठीक है, तो चलिए ये एरर नहीं है। अब आगे हम थोड़ा सा बढ़ते हैं कि सर ये सिंस फॉर का यूज आप सिर्फ प्रेजेंट परफेक्ट में नहीं करते हैं, आप प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस नहीं करते हैं, बल्कि आप इसका इस्तेमाल प्रेजेंट परफेक्ट में भी करते हैं, ठीक है। तो आज समझ में आ गया आपको, अगर आपको पहले से नहीं आता हो कि सिंस फॉर का फॉर का इस्तेमाल हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी करते हैं। सो सिंस स्कूल इधर से सही हो गया कि I have found my I found it very difficult, यहां पर इट आएगा, ठीक है, I found it very difficult since school. तो हमें समझ में आया कि सर सिंस का यूज सिर्फ प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस नहीं बल्कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी करते हैं। अब आते हैं इकोनॉमिक्स। देखिए कभी कभी हमें एग्जाम में दे दिया जाता है इसके साथ आर लगा करके, अच्छी बात थी कि यहां पर इज लगा दिया तो यहां पर कोई एरर नहीं था, यहां पर बिल्कुल सही है। अब आते हैं एक फ्रेज हमारा यूज हुआ है वन ऑफ, ठीक है, वन ऑफ। अब इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, फिर हम एरर वाले पॉइंट पे चलेंगे। तो इसके लिए मैं अगेन एक कलर चेंज कर लेता हूं सो that आपको बेहतर फील हो। अब हम बात करेंगे वन ऑफ, ठीक है, इसकी प्रोनाउंसिएशन में ऑफ नहीं होता है, फ नहीं होता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। तो हम वन ऑफ की बात करते हैं, तो जब वन ऑफ की बात करेंगे तो ये अपने साथ प्लूरल नाउन लेकर के आता है, ध्यान रखेंगे कैसा नाउन लेकर के आएगा, प्लूरल नाउन। यानी ये आपके लिए एक कीवर्ड हो गया कि जब भी आप वन ऑफ देखेंगे आपको प्लूरल नाउन ढूंढना ही ढूंढना है। तो सर वन ऑफ के बाद क्यों आएगा? क्योंकि english में आपको ज्यादातर जवाब मिलता सर ऐसा होता सर रूल से याद कर लीजिए, ऐसा कतई नहीं है। वन ऑफ के बाद प्लूरल नाउन क्यों आता है जरा समझेंगे इस प्रेपोजिशन के माध्यम से। ये प्रेपोजिशन किसी चीज का पार्ट बताता है, यानी हिस्सा बताने वाला नाउन है ये, सॉरी प्रेपोजिशन है ये। ऑफ कैसा है? पार्ट या हिस्सा जिसको आप कह सकते हो, यानी ये टोटल है और उनमें से हम एक की बात कर रहे हैं। तो सर टोटल जो नंबर होगा वो तो प्लुरल नाउन में होगा ही, वो नाउन तो प्लुरल ही होगा जब भी तो टोटल होगा, क्योंकि हम इनमें से कितने की बात कर रहे हैं, एक की बात कर रहे हैं। तो पॉइंट यहां पर आ गया कि वन ऑफ के बाद ये जो सब्जेक्ट लिखा हुआ है सर ये गलत है, इसके जगह पे होना चाहिए सब्जेक्ट्स। एंड I hope ये वाली बात आपको समझ आ गई कि भैया वन ऑफ के बाद नाउन जब भी आएगा ना तो प्लुरल नाउन आएगा, अदरवाइज अदरवाइज ध्यान रखेंगे कि यहां पर कोई मेन नाउन आएगा जिसका कोई हिस्सा हो सकता है, जिससे आप रिलेशन बना सकते हैं। दूसरे वाले पॉइंट में समझा देता हूं, एक तो प्लुरल नाउन याद रखेंगे, दूसरा मेन नाउन। मेन नाउन का मतलब जिससे आप क्या बता सकते हैं, अपना रिलेशन बता सकते हैं, ठीक है, जिससे आप क्या बता सकते हैं, रिलेशन। समझिएगा जरा, अगर मैं कहता हूं कि I am a student of this school या this college, तो ध्यान रखेंगे कि ये जो कॉलेज है ना बेसिकली इसमें आपके जैसे बहुत सारे लोग होंगे और उनमें से की बात हम कर रहे हैं, अगेन एक की बात कर रहे हैं। तो ध्यान रखेंगे कि जरूरी कि आप यहाँ पे कॉलेजेस लिख दे कि सर ने तो बता दिया कि कॉलेजेस होगा, नहीं सर, कॉलेज कहने से इसके अंदर आपके जैसे बहुत लोगों का बोध हो गया, तो यहां पर कॉलेजेस करने की बात नहीं है, because you are not talking about colleges, आप सिर्फ यहां से कॉलेज से क्या बता रहे हैं, रिलेशन बता रहे हैं। तो इसको आप ये भी कह देते हैं कि सिंपल सर ये रिलेशन बताने वाला प्रेपोजिशन है, ठीक है। तो जब आप पार्ट बताएंगे, बहुतों में से एक की बात करेंगे, तो वो जो नाउन होगा प्लुरल होगा, अदरवाइज इस केस में ये सिंगुलर नाउन भी हो सकता है। I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया। वापस इस क्वेश्चन पे आता हूं कि एरर कहां था, वन ऑफ के बाद हमारा नाउन कैसा होगा, प्लुरल, लेकिन ध्यान रखेंगे कि मेन नाउन होगा जहां पर रिलेशन बताया जाएगा तो ये सिंगुलर ही होगा, ठीक है, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। I hope ये छोटी छोटी जानकारी आपको बहुत अच्छी लगेगी, एंड अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.